nipah virus ने बढ़ाई चिंता, ऑस्ट्रेलिया से मांगी गई एंटीबॉडी डोज, आईसीएमआर करेगा वैक्सीन पर काम। केरल के कोझिकोड में शुक्रवार को nipah virus के एक ताज़ा मामले की पुष्टि हुई, जिसके बाद इस संक्रमण की चपेट में आने वाले मरीजों की कुल संख्या छह हो गई, जबकि मरने वाले की संख्या दो बनी हुई है। केरल निपाह के मामलों में नए सिरों से वृद्धि से जूझ रहा है। मस्तिष्क को नुकसान पहुंचाने वाला वायरस संक्रमित चमगादड़, सुअर या लोगों के शरीर के तरल पदार्थ के संपर्क से फैलता है। इस वायरस के पहली बार 2018 में पता चला था। स्थिति को देखते हुए राज्य सरकार हाई अलर्ट मोड में और इन लोगों की जांच कर रही है जो संक्रमित व्यक्तियों के संक्रमण में रहे। केरल स्वास्थ्य विभाग ने कहा कि उसने पॉजिटिव रोगियों की कॉन्टैक्ट लिस्ट में कुल एक हज़ार अस्सी व्यक्तियों की पहचान की है और सैंपल एकत्र करना शुरू है। आईसीएमआर बनाएगा वैक्सीन। इस बीच सरकार वायरस के प्रसार को रोकने के प्रयास कर रही है। भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद आईसीएमआर ने शुक्रवार को घोषणा की है कि वह इस इलाज के लिए ऑस्ट्रेलिया से मोनोक्लोनल एंटीबॉडी की ट्वेंटी और खुराक खरीदेगी। आईसीएमआर की डीसी राजीव बहल ने शुक्रवार को कहा, ऑस्ट्रेलिया से खरीदी जा रही दवा को संक्रमण के शुरुआती चरण के दौरान दिए जाने की जरूरत है। उनके मुताबिक भारत में अब तक किसी को भी यह दवा नहीं दी गई है। उन्होंने कहा कि निपाह की संक्रमित लोगों की मृत्यु दर कोविड में मृत्यु दर की तुलना में बहुत अधिक, चालीस से सत्तर प्रतिशत के बीच। बहल ने कहा कि आईसीएमआर इस वायरस बीमारी के खिलाफ टीका विकसित करने पर भी काम शुरू करने की योजना बना रहे हैं। वहीं केरल उच्च न्यायालय ने शुक्रवार को राज्य सरकार से कहा कि यदि आवश्यक हो तो महामारी के मद्देनजर मासिक पूजा के लिए खुलने पर सबरीमाला की तीर्थयात्रा के लिए दिशा निर्देश जारी किए जाए। एहतियात के तौर पर कोझिकोड में सभी शैक्षणिक संस्थाएं अगले रविवार तक एक सप्ताह के लिए बंद रहेगी, जबकि ऑनलाइन कक्षाएं सुनिश्चित की जाएगी। इस बीच निपाह मामलों का इलाज करने वाले सभी अस्पतालों को एक मेडिकल बोर्ड बनाने का आदेश दिया गया है, जो दिन में दो बार बैठक करेगा और रिपोर्ट स्वास्थ्य विभाग को सौंपेगा। स्वास्थ्य मंत्री वीना जॉर्ज ने कहा कि अन्य जिलों में लगभग उनतीस लोग निपाह संक्रमित लोगों की संपर्क सूची में हैं। उन्होंने कहा कि संपर्क सूची बढ़ने की संभावना है और तीस अगस्त को मरने वाले व्यक्ति को दाह संस्कार में शामिल होने वाले सत्रह लोगों को क्वारंटाइन कर दिया गया। इस बीच केरल पुलिस ने संबंध में एक व्यक्ति के खिलाफ कथित तौर पर वायरस से संबंधित फर्जी खबरें पोस्ट करने का मामला दर्ज किया। एक वरिष्ठ पुलिस अधिकारी ने कहा, कोयलाडी निवासी अनिल कुमार कथित और सोशल मीडिया के माध्यम से फर्जी खबर प्रसारित की, जिसमें दावा किया गया कि निपाह वायरस फार्मा कंपनी द्वारा बनाई गई एक नकली कहानी है।